Good morning everyone. Good morning everyone. My name is Shushank Roy and I am the founder of Shushank's Bhatshala. आज बहुत important दिन है मेरे लिए बड़े मुश्किल से थोड़ा सा टाम निकाला है and आज का जो topic है Do you plan your success? Do you plan your success? और ये topic चूज करने का main purpose ये है कि दो दिनों पहले UPSC का notification आ चुका है और date पहले से ही decided at 27th of June जब आपका UPSC prelims examination होना है इस date के आज आने के बाद जैसे ही notification आया बहुत से बच्चों के calls आये, बहुत से बच्चों के messages आये कि वो घबरा गए है, परेशान हो गए है, सिर्फ 110-115 दिन के करीब बचा हुआ है इसलिए मैंने सोचा ये video record करूँ और इस video के साथ साथ इसके कई episodes आने वाले हैं wherein I will guide you step by step कि आपको किस कि subject में किस तरीके से preparation करना है सबसे पहली बात ये है कि UPSC examination में और जिस तरीके से coaching institutions में पढ़ाया जाता है वो बहुत ही गलत तरीका है जो teacher geography पढ़ाता है वो ecology and environment नहीं पढ़ाता जो ecology पढ़ाता है वो geography नहीं पढ़ाता जबकि UPSC examination में आपको हमेशा चीज़ें integrated way में पढ़ने की जरूरत है सो फिर से मैं आपसे पूछता हूँ 114 दिन आज से बचे हुए आपके prelims examination के and my question to you is what is your strategy for those 114 days do you have a plan do you plan your success क्या आपके emotional resilience की भी जरूरत है क्या आपके success में आपके emotions का भी बहुत बढ़ा हाथ है ये UPSC examination नहीं दुनिया का कोई भी examination या फिर life की examination की बात करें तो मेरा बस आपसे एक question पूछना है what is the most important ingredient for success do you really plan your day do you really plan your week do you really plan your month do you really plan your year what is the plan और plan के बाद जो दूसरा सबसे बड़ा चीज आता है execution और execution के लिए सबसे बड़ी चीज क्या है your emotions emotional intelligence का UPSC syllabus में introduction क्यों कराये गया एक कहानी बताता हूँ आपको और वो कहानी बहुत ही अच्छी है और वो कहानी आपको हमेशा इस बात की याद दिलाएगी कि आपके emotions का और आपके well-being का कितना बड़ा correlation है आपके examination से आपके nutrition का आपके sleep habit का आपके physical strength का आपके emotional strength का बहुत बड़ा रोल है आपके overall success में लेकिन हमें क्या लगता है कि सिर्फ किताब में लगे रहिए 14 घंटे पढ़िए दुनिया से बिल्कुल विरक्त हो जाएए Facebook की ID delete कर दीजे WhatsApp uninstall कर दीजे and you'll be completely in isolation और जब आप isolation में होंगे तो it will be very easy for you to achieve success in UPS examination जो कि बिल्कुल ही बेबुनियाद बात है that's a bullshit, that's a crap the reality is कि success is a final product success में बहुत सी चीजों का contribution होता है आपके day by day what is your food habit? what is the level of nutrition that you have? how many hours do you sleep? what is how emotionally you are? emotional level पे आप कितने healthy है what kind of thought process do you have? क्या इन 114 दिनों में आप डर के preparation करना चाहते हैं या खुश हो के preparation करना चाहते हैं एक कहानी जो मैं बताने जारा हूँ वो कहानी ये है कि गुरु द्रोनाचारे का नाम आप सबने सुना होगा अर्जुन का भी नाम सुना होगा गुरु द्रोनाचारे के सबसे अच्छे शिष्ष हुआ करते थे एक लवे का भी आपने नाम सुना होगा और एक लवे का अंगूठा गुरु द्रोनाचारे ने दक्षणा में मांग लिया था क्योंकि उन्होंने अर्जुन को या आशिरवात दिया था कि आप अर्जुन दुनिया का सबसे अच्छा धनुर्धर होगा अर्जुन को बहुत अच्छी ट्रेनिंग दी गई और अर्जुन बाकी सारे शिश्यों में बहुत अच्छे थे जब बाकी सारे शिश्यों को चडिया की पूरी चडिया दिखाई दे रही थी तो अर्जुन एक अकेले स्टूडेंट थे जिनको चडिया की आँख दिखाई दे रही थी जो बहुत एक क्लासिक एक्जाम्पल है अबाउट फोकस लेकिन महाभारत के मैदान में जब सारे योध्धा आमने सामने हुए अर्जुन ने अपने हथियार रख दी अर्जुन रो पड़े अर्जुन ने हथियार उठाने से मना कर दिया और उन्होंने कृष्ण भगवान से ये कहा कि मैं अपने लोगों के उपर हथियार कैसे अर्जुन रुप लिया विष्णु भगवान का अवतार लिया और वहाँ पे गीता का पाठ पढ़ाया अर्जुन को सो मेरा क्वेश्चन ये है कि गलती कहां थी गलती द्रोणाचारे के तरफ से थी कि उन्होंने आपने स्टूरेंट्स को इमोशनल लेवल पर ट्रेन नही किया इस बौर के लिए अर्जुन के लड़ाई हम सब के जिन्दगी के लड़ाई है हम सब एक लड़ाई लड़ रहे है और इस लड़ाई में बहुत सी चीजों का कॉंट्रिबूशन है आपकी डेली हैबिट्स आपका डेली थाट प्रोसेस आपके माइंड में क्लटर क्या अर्यों इमोशनली सैनिटाइस्ट जो मैंने बहुत से टापिक्स कवर किये हैं इमोशनल वेल बिइंग के लिए आप डेली बेसेस पे वर्काउट कितना करते हैं वर्काउट के बाद आपके निट्रिशन का क्या रोल है कौन से इमोशन को आप एंटर्टेन करते हैं और महा 24 दिनों मैं कम से कम 50 वीडियोज ले किया हूंगा यूट्यूब पे अपने शशांग पाट्शाला के चैनल में and I will prepare you on emotional level, on physical level, on every level that is required to crack this examination. बात examination की नहीं है, बात आपके performance की है. When you come out of the examination, you must not have that regret कि आपने अपना 100% नहीं दिया. बहुत से बच्चे इस गलत फैमी में रहते हैं कि it's all about studying, studying, studying for 10 or 14 hours, but the reality is, it's more about how emotionally strong you are. What kind of thought do you entertain in your mind? कि आपने preparation के समय आप डरे हुए हैं, that what may go wrong, या फिर आप बहुत excited हैं, that what are the possibilities after cracking this examination? Please, मैं फिर से बोलता हूँ, this examination is not a mother and father of all examination. This is simply an examination, आपको इसको prestige issue बनाने की ज़रूरत नहीं है, and जैसा इस examination का topic है, वो topic यह है कि Do you plan your success? So I will guide you, चाहे वो subject matter की बात हो, चाहे आपके physical well-being की बात हो, चाहे emotional well-being की बात हो, I'll be with you and I'll share whatever I have. जब UPC preparation करने के लिए, जब मैं अपने corporate job से 2011 में, जब मेरा promotion होने वाला था, when I was about to be rewarded as the best performer, तब मैं resign करके Delhi के coaching में बैठा हुआ था, पहली seat पे, पहली seat पे बैठा हुआ था, and I was very much excited. उस दिन किसी ने पूछा मेर से, why do you want to become a civil servant? तो मैंने बोला था, that I want to contribute towards nation building. बट मुझे लगता है, कि if you really want to contribute towards nation building, आप जहां भी हैं, जैसे भी हैं, जिस हाल में हैं, आप nation building में contribute कर सकते हैं. And I'm going to promise you, that I'm going to contribute towards nation building by guiding you, by coaching you to the best of my capability. जिन्दिगी में बहुत सी गलतियां हम सब करते हैं, लिकिन उन गलतियों से, सीख के आगे बढ़ना सबसे बड़ी achievement है. And I'm going to tell you, what mistakes I have committed, and I'm going to tell you, what mistakes you should not commit. And please, द्रोनाचारे का शिश्य बनिये जरूर, and again, जैसे गुरु द्रोनाचारे ने अर्जुन को समझाया, सब कुछ सिखाया, और अर्जुन बहुत अच्छे आर्चर बने, बट वो example को याद रखिएगा, कि उस battlefield में हुआ क्या, उस battlefield में हुआ क्या, और क्यों, विश्णु तरह battlefield में जाते तो जरूर है, बट emotionally prepared नहीं होते, so I want you all to be prepared, यह मेरा पहला वीडियो है, please rate, review and recommend this video, please लोगों के साथ share कीजियो, और please comment section में जरूर बतायेगा, आपको यह वीडियो कैसा लगा, thank you so much, God bless you all, and I'll get back to you with the next video, thank you.